आपका स्वागत करती हूं आपके अपने प्यारे परिवार टार्गेट विद अंकित के प्लेटफॉर्म पर अभी कुछ दिनों से एक नोटिस कह लिजिए, डिपार्टमेंट टु डिपार्टमेंट का नोटिस होता है, वो वाइरल हो रहा है, BPSC में जो सीटेट की डिमांड थी, यानि कितना कट ओफ चाहिए होता है, सीटेट का महिला वर्ग के लिए, उसके लिए इन्होंने अपनी जो पहले जो सूचना जारी की थी, यानि की विग्यपती जारी की थी, उसमें 55% की बात की थी, लेकिन अभी कुछ चीज़ें सामने आई हैं, एक बार फटा-फट से सभी बच्चे जोड़ जाएं, मोहमद, शाहिद, कुरेशी, पुष्पा, चोहान जी, बहुत बढ़िया, हाँ, बिलकुल BPSC को टार्गेट लेकर ही चल रहे हैं, बिलकुल निशिंत रहो, बिलकुल निशिंत रहो, आपका काम पहले भी कर माना है, कि महिला योगिता सीटेट में 55% की मानी जाएगी, या 60% से कम की मानी जाएगी, या 60% ही होना चाहिए, और 60% से कम को अमान निमाना जाएगा, इस मुद्धे पर समझना इसलिए जरूरी है, क्योंकि इस मुद्धे पर बात ही नहीं, बात क्यों नहीं हुई, देख पर एक लाइन लिखी हुई है 55% दिखा दूँ मैं पहले आपको ये दिख रहा होगा आपको ये में जो आपका 2.0 बीपेसी टीरी 2.0 का जो नोटिस निकला था विज्यप्ति निकली थी उसके अंदर था क्या कहा गया था इसके अंदर गौर फरमाएं हमें मतलब सिर्फ इतन 2017 के लिए लागू प्रावधान अनुसार सामानने कोटी के अभ्यरती को नियुनतम 60% अंक पिछडा वर्ग अत्यंत पिछडा वर्ग और सामानने कोटी की महिला उमीदवारों को 55% अंक और SCST और निशक्त कोटी के उमीदवारों को 50% के आधार पर उत्तिण माना जाएगा यानि ये लोग BPSC का फॉर्म भर सकते थे उन्हें उत्तिण माना जाना था ठीक साब अब यहां एक बात थी कि भाया अगर स्टेट का कोई बच्चा अगर किसी भी स्टेट में भरता है फॉर्म को तो वहां उसे सामानने बच्चे के तूर पे उसको रखा जाता है यानि उ का लाब नहीं दिया जाता चाहे वो एकोनोमिकली वीकर से आता हो से आता हो चाहे वो फिजिकली यहां BPSC में तो फिजिकली डिसेबल बच्चे को भी सामने में ही लखा गया था अगर अगर अधर स्टेट से बिलॉंग करता अब बात यह थी कि यहां एक लाइन लिखी हु गुडिया बिटिया बिटिया अगर BPSC का फॉर्म भरती है सिक्षक भरती के लिए तो वह सामने वर्ग में काउंट होगी ही होगी और दूसरी सबसे बड़ी बात है कि उसका जेंडर नहीं बदल जाएगा किसी भी हालत में तो वह सामने कोटी की महिला उमीदवारी ही होग और 55% का मतलब था कि आपके अगर आपके अगर CTAT में 82.5 मार्क्स आए हैं तो आप फॉर्म भर सकते थे इसके अंदर कहीं पर भी लिखा हुआ नहीं था कि बिहार की सामने कोटी की महिला के लिए 55% है तो ऐसे में बच्चियों ने फॉर्म भरा भरना भी था हर व्यक्ति न पर ओठा के देख लिजेगा सभी ने 82.5 बोला अब क्या हुआ बच्चों की जॉब लगती है अब जॉब लगती है तो बिटियाओं का जब डॉक्यों एक तो इस बार इतनी गजब की मेरिट गई कि पूछे ही मती आब 120 में से 89 89 पर तो मेरिट रुक रही है सामानने की तो हो गया लेकिन जब डॉक्युमेंट वेरिफिकेशन के लिए बच्चियां गई तो फिर पता पढ़ रहा है कुछ ऐसा जमेला उनकी जान को हाजर कर दिया गया है क्या जमेला जान को हाजर कर दिया गया है यहां देखिए गोपाल गंज के जिला सिक्षा पदाधिकारी ने क अगर आपको ही यह लाइव कम से कम ऐसी 10 बच्चिया हैं जो आपके इसी परिवार से पढ़ी और पढ़ने के बाद वो बच्चियां मेरिट में सेलेक्शन लिया, एक तो मेरिट में सेलेक्शन लेना बड़ा गड़ था, इस बार इतनी जादा हाई, मतलब मेरिट गई थी और आद में सबका हो गया, तो काज जी देखो आपका नहीं हो सकता आपके साथ अंक नहीं हो, लड़की ने का आपका खुद का विग्यप्ति, आपकी खुद की सूचना है, इसको गौर फरमाईए यह क्या कह रहे हैं आप, फिर उसके बाद में बच्चियां गई कहां, हैड़ पाटर गई, हैड़ ऑफिस गई, वहाँ जाके बात की, कहा तीन दिन बाद आईएगा, बच्चे जो अधर स्टेट से बिलॉंग करते थे, डॉक्यमेंट वेरिफिकेशन के लिए वहीं रुक गई, वहीं रुक गई, तीन दिन बाद कह दिया गया नहीं, अब कुछ जो अधर स्टेट से आता है, वह सामान्य कोटी में आता है, अब महिला उमीडवार तो क्या किसी का जेंडर भी बदल जाता है, क्या स्टेट से बदलते ही, जेंडर तो नहीं बदलेगा, तो बच्चा भाईया, यही तो मानेगा, सामान्य कोटी का 55% पे मैं आला हूं, एक बच्ची के 89 मार्क्स है, 90 नहीं है, लड़की का सेलेक्शन रोका हुआ है, उसको जॉब नहीं दे रहे हैं, तो यहां इनोंने लिखा है कि भाईया, इनके 60 प्रतिशत से कम अंक होने के कारण, कांसलिंग कराए जाने के बाद, तदर्त नियुक्ति पत्र इनका इस्थगित र कि बताईये क्या करना है, इसका क्या नहीं करना है, जिला पदाधिकारी नहीं लिखा है, मामला ये है, तो कुल मिलाकर एक चीज तो पष्ट गलो, इसका जो भी रिजल्ट निकलेगा, उसी से पता लगेगा, कि आप 60 पे ले रहे हो, अधर स्टेट की महिला केंडिडेट को या आप 82.5 को मान रहे हो, अच्छा जी, इन्होंने तो कम से कम इंटर्टेन किया है, बाकियोंने तो इंटर्टेन भी नहीं किया बच्चियों को, ऐसी काफी बच्चिया है, जिन्होंने फिर खार करके, बिहार के अंदर पटना हाई कोट में इस बात के लिए क्या करी है, गुहार लगाईए कि देखिए, यहां कहीं लिखा हुआ नहीं था, तो पहली चीज इस पश्ट कर लीजिए कि एक तो 90 नंबर अपने पक्ये कर लीजिए, तभी आपकी एंटरी रहेगी, अगर आप अधर स्टेट से बिलॉंग करते हैं, आलो कह रहे हैं मैं क्या इस बार कि दॉमिसायल लगेगा, अभी तक ऐसी कोई सूचना नहीं है कि दॉमिसायल लगेगा, और जब तक कोई आपकी सूचना ओफिशल वेबसाइट पर ना आ जाये करें, तब तक किसी भी तरीके की जितनी भी बातें, क्योंकि होता क्या है, आज कल है मल्टी मीडिया जमाना, एक बात चलती है, ऐसे फैलती है, हवा की तरह, उसमें कुछ सच भी होता है, कुछ जूंट भी होता है, कुछ फिर व्यक्ति अपना परसप्शन भी देता फिरता है, तो क्या करना है, क्या करना है, विशेश तोर पर आपको ध्यान रखना है, ध्यान क्या रखना है, ध्यान एक ही चीज का क्या है कि भाई एक तो पहली चीज ये देख लेना है कि इसका क्या result निकलता है क्या 82.5 पे मानते हैं या 90 मानते हैं तो जो भी होगा वो मैं आपको बताऊंगी ठीक है जैसा भी रहेगा जो भी मामला आपका रहेगा लेकिन ये जो है ये साफ अगर आप अपन क्या लिखा है सामान्य कोटी की महिला उमीदवार को 55 प्रतिशत अंक भाईया अधर स्टेट की बिटिया भी वहाँ पर सामान्य कोटी में कंपीट कर रही है वहाँ पर सामान्य कोटी में पहुच रही है तो क्या जेंडर बदल जाएगा महिला नहीं रहेगी वो क्या हो जा पिर आप उसको रोक देते हो तो ये तो मेरे हिसाब से सर्वता अनुचित है क्या है सर्वता अनुचित है अब जो कल रात में वीडियो लेकर आई थी उसे आप देख लीजेगा आप अभी भी यही जानना चाहरे हैं कि क्या मार्च में होगा आपको ये देखना है कि क्या है और मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आप अपनी तयारी करिये मैं आपका 25 दिन में पॉलिटी वाला सेक्शन पूरा गरा दूंगी वो 6th to 8th का 9th का और 1 to 5th का पूरा रहेगा अन्य टीचर भी आपका पूरा जान लगा देंगे और क्या होगा अगर तुरंत वेकिंसी के लिए हो जाता है कि नहीं जी आ रहे है तो पूरा फोकस लगा देंगे पूरी जान लगा देंगे उसी पर लगा देंगे पहले ठीक है ना उसी पर पहले क्या लगा देंगे जान लगा देंगे S.P.K.N. Ravijji Supertet का बैच लाउंच कर चुकी हूं कल प्लीज एक बार अपने आपको करता है अपने आपका नंबर देखता है तो खुश होता है और फिर ऐसे थाम दिया जाए तो बड़ा दुख होता है तो आपको क्या लगता है कि यहां कुछ जादा आपको नहीं लगता कि BPSC को अपनी चीज़ों को clarify जादा करना चाहिए और जैसे कि कल रात से यह वाली जो खबर चल रही है अगर वास्तम में आयोग को sincerity के साथ यह खबर कितनी सच है या कितनी नहीं है इसका खंडन करना था या इसका समर्थन करना था अब तक तो इस पर खबर आ जानी चाहिए थी क्योंकि 12 गंटे से जादा बीच चुके हैं 12 गंटे से जादा P.S.C. है तो B.S.C. पर focus कर लो गबराओ मत हम तो सब साथ में लेकर चल रहे हैं सब साथ में लेकर चल रहे हैं तुम्हें पूरी जी जान से पढ़ाएंगे इस बात की guarantee है तो आपको बिलकुल क्या करना है अपने आप में बहुत जादा जबर्जस्थ तरीके से क्या कर ले अब एक जैसे गुडिया कह रही है, कि मैम आपने ही इस पष्ट किया था, फॉर्म भरने के समय पे, आप इस पष्ट नहीं थे, बटा हम तो इस पष्ट थे, और हमी नहीं, हर व्यक्ति इस पष्ट था, किसी का भी YouTube चैनल उठा के देख लेना, मैं 100% शौर हूँ, सब ने यह ही कहा था, कि 82.5, 82.5, क्यों, क्योंकि BPSC TRE 1 जो था, उसके अंदर 82 पर लिया गया था, तो इसका मतलब यही था, फिर अब आप इस तरीके की खबरें लेकर आते हैं, और बच्चों को रोक देते हैं, तो यह मामला जो है, यह संगीन है, यह मामला क्या है, यह संगीन है, क बच्चे का समर्थन हो, ताकि अगर कभी हमारी चीज पहुचती है, BPSC के कानों तक में भी, तो उनको भी समझ में आए, कि भाया, आप इस पश्ट करके दे दिया कीजे, अगर आपको कोई डाउट है, आपको लगता है कि नहीं अधर इस्टेट वालों के लिए इतना है, इस बात को भी आप इसपश्ट करिए, ठीक है, तो सभी बैचेज आपके लॉंच हो चुके हैं, एक फरवरी से शुरू है, निशुल क हैं, पीडिएफ से लेकर सभी चीजे हैं, हमारी तरफ से आपको पूरा-पूरा-पूरा समर्थन सदेव रहा है, सदेव रहेगा, और स इस बात को लेकर, क्यों इस पश्टी करना नहीं है, यह चीज समझ से बाहर है, तो जो भी कुछ होगा, वो डेफिनेटली BPSC क्लियर करेगा ही करेगा, और फिर उसके बाद हम आप तक खबर बिलकुल पहुँचाएंगे, अभी आपको क्या करना है, अभी आपको अपनी त इसा कर दो कि अब आपके पास कोई और विकल्प नहीं है, सिवाए जॉब के, सभी बैचेज आपके लिए बिलकुल निशुल्क किये गए हैं, PDF से लेकर, हर एक चीज एक फरवरी से शुरू है, पूरा ध्यान लगा दीजे, दमदार तरीके से, चीक है, तो बहुत-बहुत धनिवाद, जय हिन, जय भारत, ध्यान दे अपना